राजस्थान में बोर्ड का परीक्षा परिणाम इसी माह जारी करने की तैयारी है। सवा करोड़ उत्तर पुस्तिकाओं का अंकन करने में जुटे हुए हैं तीस हज़ार परीक्षक। सवा करोड़ के आसपास उत्तर पुस्तिकाएं हैं, उनका अंकन करने के लिए तीस हज़ार टीचरों को लगाया गया है। उनको जॉब दिया गया है कि फटाफट से कॉपी चेक करो और इसमें ट्राई कर रहे हैं कि भाई इसी माह जारी हो जाए। फिर भी और भी इसमें कुछ बातें हैं, जैसे साइंस और कॉमर्स का अलग अलग परिणाम संभव है, अलग अलग तारीख को देंगे। माध्यमिक बोर्ड में परीक्षा उत्तर पुस्तिकाओं का बंडल पहुंचाने के बाद परिणाम जारी करने की तैयारियां तेज कर दी गई हैं। सालों से चली आ रही परिपाटी के तहत इस बार भी इस माह के अंत में बोर्ड का पहला परिणाम जारी किया जा सकता है। पहले हमेशा ज़्यादातर 12th का ही आता है, उसके बाद 10th का आता है। तो 12th का मई के एंड में आ सकता है और 10th क्लास का जो है वो आपके सेकंड वीक मतलब चार से दस जून के बीच आ सकता है। हर बार वही होता है, हर बार तीन जून को, चार जून को रिजल्ट आता है हर बार। इस बार भी यही चांस है पूरा का पूरा। जून के दूसरे पखवाड़े तक सभी परीक्षाओं का परिणाम आ सकता है। इसमें आपके मतलब हर बार जो पहले रिजल्ट आता था वो दो जून को, पाँच जून को, सात जून को आता था। तो यहाँ पर भी लगभग ऐसे होने वाला है कि छः से दस जून तक परिणाम आ सकता है। बोर्ड की सीनियर सेकेंडरी की आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स का समकक्ष सेकेंडरी एवं समकक्ष परीक्षाएं जो भी हो रही है उसमें करीब सवा करोड़ उत्तर पुस्तिकाओं का अंकन किया जाना है। इसके लिए प्रदेश भर में तीस हज़ार शिक्षकों को नियुक्त किया गया है और किन्हीं कारणवश अब तक भी पुस्तकें प्राप्त नहीं हुई है तो उन्हें तुरंत बंडल पहुंचाए जाएंगे और उनके स्थान पर दूसरे परीक्षक बनाकर उनका अंकन आरंभ कर दिया गया है। और जिनके एग्ज़ाम छब्बीस अप्रैल ख़त्म हो चुके हैं उनका रिजल्ट आने वाला है और जल्दी आने वाला है। 12th का स्टार्ट हो जाएगा मई के एंड में, चार पाँच दिनों से स्टार्ट हो जाएगा। तो पच्चीस मई से लगाकर दस जून के बीच में सभी 12th, चाहे आर्ट्स है, कॉमर्स है, साइंस है और 10th क्लास का भी रिजल्ट आ जाएगा। तो तैयार रहें रिजल्ट के लिए और आपको रिजल्ट की शुभकामनाएं। धन्यवाद।